नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। सबसे पहले आप सभी का धन्यवाद safer car for India mission को सपोर्ट करने के लिए। चैनल पे काफ़ी सारे व्यूअर्स ने मुझसे accident में कार की build quality को प्रूफ करने वाली पिक्चर्स शेयर करने की बात करी थी और कुछ लोग मुझे पिक्चर फॉरवर्ड भी कर चुके हैं। अगर आपके पास भी कुछ ऐसी ही पिक्चर्स हैं तो प्लीज़ उन्हें rananikhil1989@gmail.com पे ज़रूर फॉरवर्ड करें accident के डिटेल के साथ, ताकि उस पर वीडियो बना के सेफर कार फॉर इंडिया को हम मिलकर प्रमोट कर सके। तो मुझे लगातार सारे व्यूअर्स के ईमेल्स आ रहे हैं कुछ एक्सीडेंट्स को दिखाने के लिए, जो कुछ कार्स की अच्छी build quality और कुछ कार्स की बेकार build quality दोनों को ही दिखाते हैं। तो आज मैं बात करूंगा रिसेंटली हुए ओल्ड जैन फोर्ड फिगो और Tata Tiago के एक accident की। सबसे पहली चीज़, मैंने सिमिलर वीडियो एक चैनल पर देखी, वो भी इस वजह से कि एक बंदे ने स्पेशली मेल मुझे किया कि इस वीडियो को देखो, इसमें तुम्हें टाटा की सच्चाई दिख जाएगी। और अगर मैं वीडियो ना बनाऊं तो भाई साहब मुझे करप्ट यूट्यूबर बता रहे थे जो टाटा से पैसे लेता है और फेक वीडियोस डालता है। जैसा मैंने पहले कहा है, मैं टाटा को प्रेफरेंस ज़रूर देता हूँ, वो भी बस इसलिए क्योंकि ग्लोबल एनकैप जैसी रिलायबल संस्था अभी टाटा का लोहा टेस्ट कर चुकी है और आज की डेट में सभी कार्स को कम से कम 4 स्टार की रेटिंग मिल चुकी है। पर ना मुझे टाटा पैसे देता है ना देने की ज़रूरत है, क्योंकि जब तक टाटा सेफ कार्स बनाएगा मैं सपोर्ट करता रहूँगा। बस टाटा की ही नहीं, मैंने हाल फिलहाल में फोर्ड इको स्पोर्ट्स की सॉलिड build quality का वीडियो बनाया था और उससे पहले फोर्ड फ्री स्टाइल की एक सॉलिड build quality का भी वीडियो बना चुका हूँ। और जिनको लगता है कि मुझे मारुति से कोई प्रॉब्लम है तो मैं इवन ब्रीजा की सॉलिड build quality का भी वीडियो बना चुका हूँ। तो basically I support safe cars, वो चाहे कोई भी बनाए। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि मुझे प्रॉब्लम किसी ब्रांड से नहीं है, अनसेफ कार्स है। और मेरा तरीका एज अ कॉमन मैन बहुत सिंपल है। मैं ग्लोबल एनकैप रेटिंग देखता हूँ जो किसी भी कार का सच बता देती है, और उसे प्रूव करते हुए हमें कई बार रियल लाइफ accident भी देखे हैं। तो कुछ चैनल में मैंने यूट्यूबर्स को ये कहते हुए भी सुना कि कोई भी accident हो, किसी भी गाड़ी में बैठे हो, किस्मत अच्छी हुई तो बच जाएंगे, नहीं हुई तो नहीं बचेंगे। तो सबसे पहले तो आपको ऐसे यूट्यूबर्स से बचना है जो खुद वर्स्ट रेटेड कार और सबसे बेकार build quality कार लेके बैठे हैं और लोगों को build quality का ज्ञान दे रहे हैं और ऐसी बातें कर रहे हैं। बाकी ग्लोबल एनकैप वाले तो शायद बेवकूफ़ हैं जो कार का क्रैश टेस्ट करते हैं और उन्हें रेटिंग देके बैठे हैं। मतलब रेडिगो में बैठो या फिर XUV 300 में, ऊपर वाले का बुलावा आएगा तो कोई नहीं बचा सकता। ये तो उन लोगों का लॉजिक है। खैर छोड़िए, आगे मैं इस पर्टिकुलर accident की बात करूंगा। यहाँ दो कार आपस में टकराती हैं, जो है फोर्ड की फीगो और टाटा की टियागो। दोनों ही 4 स्टार रेटेड कार हैं, एक ग्लोबल एनकैप की तरफ से तो दूसरी लैटिन एनकैप की तरफ से। सबसे पहले मैं बता दूं ये accident हुआ कैसे था। तो यहाँ खुद ओनर ने एक पेज में accident के बारे में अच्छे तरीके से बताया। तो यहाँ सबसे पहले ओनर बोलते हैं कि मैं यहाँ टाटा की build quality को लेके आर्ग्यू नहीं कर रहा हूँ, और ये रेड टियागो इन पिक्चर्स में खुद इनकी है और इसे ड्राइव इनके ब्रदर इन लॉ कर रहे थे, साथ में उनके ब्रदर इन लॉ की सिस्टर और कजन थी। आगे वो बताते हैं कि बहुत खुश हैं कि कार में बैठे लोगों को कुछ नहीं हुआ, खून आना तो दूर की बात है, यहाँ उनकी फैमिली में किसी को कोई फ्रैक्चर वगैरह तक नहीं हुआ। और उन्हें जहाँ तक जानकारी है फोर्ड फिगो में बैठे पैसेंजर्स भी सेफ हैं। आगे वो लिखते हैं कि जब कार ट्रैफिक सिग्नल पे वेट कर रही थी एक नेशनल हाईवे पे, तो फीगो काफ़ी ज़्यादा स्पीड में पीछे से आके इम्पैक्ट मारती है एंड इस तरीके से ये accident होता है। फिर वो लिखते हैं कि वो आर्ग्यू नहीं कर रहे हैं, वो काफ़ी सेटिस्फाइड है टियागो को चूज़ करके, क्योंकि टियागो ने उनकी फैमिली को किसी बड़ी ट्रेजेडी होने से बचा लिया। आगे वो ये भी लिखते हैं कि टियागो एक बेस्ट और सेफेस्ट कार है इस सेगमेंट में। आगे अब इस accident की बात करें तो इसमें टाटा फैंस, मारुति फैंस और फोर्ड फैंस का ग्रुप बन गया है, जो यहाँ वहाँ हर जगह कमेंट डाले हुए हैं। कुछ टाटा फैंस कहते हैं कि accident फेक है, तो ये accident फेक तो नहीं है, एज ओनर ने यहाँ खुद टेस्टिफाई किया है कि accident हुआ है। तो ये रहा टाटा फैंस को जवाब कि अंधभक्त ना होके सच्चाई समझें और देखें एंड एक्सेप्ट करें जो भी है। आगे मारुति फैंस बोलते हैं कि अब देखो टाटा को क्या हुआ है, ये टिन कैन है, पापड़ है वगैरह वगैरह। फोर्ड फैंस कहते हैं कि फोर्ड बेस्ट है, यहाँ फोर्ड को कुछ भी नहीं हुआ और टियागो का बम्पर पिचक गया। अब यहाँ मैं पहले भी कह चुका हूँ किसी ब्रांड को हेट नहीं करना चाहिए, बल्कि किसी भी ब्रांड की बेकार build quality वाली गाड़ियों को हमें सपोर्ट नहीं करना चाहिए। और जैसा आपने देखा यहाँ टियागो ओनर तो पूरी तरह से सेटिस्फाइड है build quality से, क्योंकि काफ़ी हाई स्पीड पे स्टेशनरी कार पे इंपैक्ट हुआ है, वो भी एक और फोर स्टार रेटेड कार से, फिर भी जान का नुकसान नहीं होता है, क्योंकि उन्हें पता था कि यहाँ इसी की जगह कोई और हल्की build quality की कार होती तो यहाँ बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो सकती थी। तो ये रहा मारुति फैंस का जवाब जो ये पूछ रहे थे कि अब टाटा को क्या हुआ। ये हुआ कि Tata Tiago saved precious human life इतने बुरे accident में। आगे फोर्ड फैंस का कहना था कि फोर्ड को बिल्कुल भी डैमेज नहीं हुई, तो डैमेज तो बहुत हुई है, बस पिक्चर्स का एंगल सही नहीं है इसलिए डैमेज दिख नहीं रही है। यहाँ इसे साइड से कैप्चर किया गया है जो क्लियरली डैमेज को नहीं दिखाती है। इसी पिक्चर को हम मिरर इमेज में देखें तो हल्का सा डैमेज का अंदाज़ा आता है, और अगर यही इमेजेस फ्रंट से होती तो शायद और ज़्यादा क्लियरली सब देखने को मिलता। फोर्ड फैंस को जवाब ये है कि डैमेज तो फोर्ड फीगो में भी हुई है। टियागो में भले ही बूट और बम्पर पूरी तरह से पिचक गए हैं, पर सी पिलर्स इंटैक्ट हैं और पीछे की तरफ पैसेंजर कंपार्टमेंट को सेफ रखते हैं। इसी स्पीड में आप समझ सकते हैं कि अगर कोई टू स्टार रेटेड कार या हल्की build quality की कार होती तो क्या होता। और वो लोग जो ये कहते हैं कि गाड़ी कोई भी लो फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये accident देख के आप समझ सकते हैं कि फ़र्क पड़ता है। Accident में जान जाने का या ना जाने का फ़र्क पड़ता है। यहीं शायद फीगो की जगह X U V three double O होती तो टियागो में और ज़्यादा डैमेज होती, और वहीं टियागो की जगह टाटा नेक्सॉन होती तो फोर्ड फीगो को शायद ज़्यादा डैमेज होती। तो ये कहने वाले कि accident में गाड़ी कोई भी हो फ़र्क नहीं पड़ता, तो इस बात को समझो, फ़र्क पड़ता है, ज़िंदा रहने या नहीं रहने का फ़र्क पड़ता है। यहाँ ओनर इतनी डैमेज होने के बाद भी इसलिए सेटिस्फाइड है क्योंकि उनको पता है इतनी हाई स्पीड इम्पैक्ट में अगर कोई हल्की गाड़ी होती तो रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा डिजास्टर्स हो सकते थे। तो ये Video बनाने का मकसद था, पहला तो वो मेल का जवाब देना जो धमकी दे रहा था कि इस पे Video बना के देखा। दूसरा, अच्छा हुआ मेल की वजह से एक और यूट्यूबर का मैंने Video देखा जिससे ये पता लगा कि व्यूअर्स को कितना गलत बताया जा रहा है, ये बोल के कि किस्मत में होगा तो बच जाओगे, नहीं होगा तो नहीं बचोगे। तो ऐसे लोगों को और उनके व्यूअर्स को ये Video दिखाना जिससे उन्हें build quality और ग्लोबल एनकैप के बारे में समझ में आए। और आखिरी मेरे व्यूअर्स को भी ये बताना कि आप Tata fans, Ford fans, Maruti fans ना बने, अच्छी कार और अच्छी build quality के फ़ैन बने। तो दोस्तों बस इतना कहूँगा कि इस Video को आप इतना शेयर करें कि जो लोग सोचते हैं build quality से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, किस्मत से पड़ता है, उन यूट्यूबर और उनके नादान व्यूअर्स तक ये Video पहुँचे। और जो मैं हमेशा कहते आया हूँ कि कार लेते वक्त हमेशा एक सेफ़ कार लें जो आपको अच्छे सेफ्टी फीचर के साथ साथ build quality भी दे। आपके पास भी कुछ ऐसी पिक्चर्स या वीडियो हैं जो कि किसी भी कार की अच्छी या बुरी build quality को दिखाती है, तो उन्हें rananikhil1989@gmail.com पे शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके safer car for India movement से जुड़ें। चलता हूँ मैं, ड्राइव सेफ, बी सेफ। मिलूंगा आपसे जल्दी एक नए वीडियो के साथ। Till that time, this is me signing off.